हेलो दोस्तों, मैं Dileep कुमार यादव आप सभी लोगों का optimum education guidance पे स्वागत है। आज हम Algae और Lichen के क्वेश्चन पढ़ने वाले हैं कि Algae और Lichen में कौन-कौन से क्वेश्चन हमारे MPTET में और जो भी टेट एग्जाम है, जो भी टीचिंग से रिलेटेड हैं या कि SCIENCE से जो भी रिलेटेड हैं, तो Algae और Lichen में कै-, कैसे कैसे क्वेश्चन बनते हैं ये आज हम देखने वाले हैं। तो चलिए, आज का पहला क्वेश्चन है कि कौन सी शैवाल कृषि में महत्व रखती है? नॉस्टॉक, ऑसिलेटोरिया या जिलीडियम या नॉस्टॉक और एसिलेटोरिया दोनों। तो बताइए कि जो शैवाल, कौन सी ऐसी शैवाल है जो कृषि में महत्व रखती है? अगर आप लोगों को याद हो शायद, तो जब हम, अ, क्लासिफिकेशन पढ़ा रहे थे तो वहाँ पे हमने Algae के बारे में पढ़ाया था, तो वहाँ पे हमने बताया था कि कौन सी जो नॉस्टॉक होती है, कौन सी नॉस्टॉक और नॉस्टॉक और एनाबीना और ऑसिलेटोरिया, ये कैसी होती हैं? ये कैसी होती हैं? ब्लू ग्रीन Algae होती हैं। ये ब्लू ग्रीन Algae हैं और ये ब्लू ग्रीन Algae क्या करती हैं? ये नाइट्रोजन फिक्सेशन में भाग लेती हैं। हमने उस दिन बताया था कि ये क्या करती हैं, नाइट्रोजन फिक्सेशन में भाग लेती हैं। तो नाइट्रोजन फिक्सेशन में भाग लेती हैं और इनमें कौन सा सिम्बायोटिक रिलेशन पाया जाता है, तो न-, इसी वजह से इन लोगों का जो उपयोग है वह किस में किया जाता है? अ, धान की खेती में करते थे। इनका उपयोग किस में करते थे? धान की खेती में करते थे। और जो क्या है कि ये ब्लू ग्रीन Algae की उपयोग करने से क्या होता है कि जो भूमि है, भूमि की उर्वरा शक्ति बढ़ने में, बढ़ाने में इनका बहुत योगदान रहता है, इसलिए इनका कृषि में बहुत महत्व है। तो अपना राइट आंसर क्या जाएगा? ए तथा बी दोनों। तो इस पे अपना राइट आंसर जाएगा सी नंबर। अगला क्वेश्चन है कि कैप सेल्स पाए जाते हैं नॉस्टॉक में, स्पाइरोगायरा में, उडोगोनियम में या सरगासम में। तो जो कैप सेल्स है वो कैप सेल्स किस में पाया जाता है? तो जो बता दूँ कि जो कैप सेल्स है वह किस में पाए जाते हैं? उडोगोनियम में पाए जाते हैं। तो क्या होता है जब उडोगोनियम में क्या होता है, जब सेल डिवीजन होता है, ये उडोगोनियम का है कि जब इनमें सेल डिवीजन होता है तो सेल डिवीजन के फलस्वरूप क्या होता है, एक यहाँ पे कैसी एक ये टोपी जैसी संरचना बन गई है, ठीक। तो जो ये टोपी जैसी संरचना बनी है इसको तो बोल देते हैं क्या, एपिकल सेल्स।
इसको एपिकल सेल्स कह देते हैं। तो इस तरह की जो सेल्स बनती हैं, इन्हीं सेल्स में क्या होता है कि ऐसी कुछ संरचनाएं बन जाती हैं। तो इन, इन संरचनाओं को क्या कहते हैं, इन सेल्स के जो एपिकल सेल्स के ऊपर जो संरचना बनती है इसको क्या बोलते हैं, कैप सेल्स कहते हैं। ठीक, तो जो कैप सेल्स है वह किसमें पाई जाती हैं, उडोगोनियम में पाई जाती हैं। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या जाएगा, सी नंबर जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़े। इनमें से कौन सा शैवाल समुद्री पानी में बहुत गहराई में मिल सकता है? तो ऐसा कौन सा शैवाल है जो कि समुद्र की अधिक गहराई में मिलता है? लाल शैवाल, भूरी शैवाल, हरित शैवाल या सुनहरी शैवाल मतलब गोल्डन एल्गी। तो ऐसी कौन सी शैवाल है? तो देखो क्या होता है कि जो प्रकाश के कारण समुद्र में कई प्रकार के जैसे हरे, भूरे, लाल रंग के शैवालों का वितरण यानी कि इनकी गहराइयों के आधार पर मिलता है। तो बात करें कि जो लाल एल्गी, जो रेड एल्गी है वह सबसे अधिक गहराई पर पाई जाती है, अधिक गहराई। और उससे थोड़ी ऊपर पर कौन सी, भूरे क-, म, भूरे आकार की। अगर हम देखें तो सबसे नीचे कौन सी, रेड एल्गी, फिर ब्राउन एल्गी, ब्राउन एल्गी के बाद कौन सी, गोल्डन एल्गी, और सबसे ऊपर की ओर कौन सी होती है, है ग्रीन एल्गी। मतलब कि जो सबसे ऊपर होती है ग्रीन एल्गी, फिर उसके नीचे होती है गोल्डन एल्गी और फिर उसके ब्राउन एल्गी और सबसे नीचे रेड एल्गी होती है। तो जो सबसे अधिक गहराई पर पाई जाती है, तो सबसे अधिक गहराई पर पाई जाने वाली कौन सी एल्गी है, रेड एल्गी। तो अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा, ए नंबर। ये किसकी, पानी की गहराइयों की वजह से, यानी कि जो प्रकाश की, प्रकाश के कारण ये डिफाइन करते हैं। ठीक, अगला क्वेश्चन है कि शैवाल साहचर्य किसमें पाया जाता है, इसमें पाया जाता है। तो जो शैवाल साहचर्य है, जो एल्गल एसोसिएशन है, वह किसमें पाया जाता है? साइकस की सामान्य जड़ में, या साइकस की कोरेलाइट जड़ में, या साइकस की पत्ती में, या साइकस की रेकिस में। तो जो शैवाल साहचर्य होता है, मतलब कि जो शैवाल होते हैं वह कहाँ अपना यानी कि निवास स्थान करते हैं, किसमें, साइकस की सामान्य जड़ में, या कोरेलाइट जड़ में, या उनकी पत्तियों में, या उनकी रैकिस में। तो जो अपना शैवाल साहचर्य है वह किसमें होता है?
बात करें कि जो इनकी कोरेलाइट जड़ होती है, किसकी, साइकस की, तो जो साइकस की कोरेलाइट जड़ होती है यानी कि ये क्या होती है, इनमें कोरेलाइट जड़ों में ब्लू ग्रीन एल्गी, कौन से, ब्लू ग्रीन एल्गी। तो जो साइकस की कोरेलाइट जड़ होती है इसमें बहुत सी प्रकार की ब्लू ग्रीन एल्गी जैसे पाई जाती हैं, यानी उनका निवास स्थान होता है। जैसे अपन ब्लू ग्रीन एल्गी पे कौन कौन से, एनाबीना हो गई, नॉस्टॉक हो गया, ये सब वहाँ पे अपना निवास स्थान बनाए रहते हैं। ठीक, तो सहजीवी रूप से वहाँ पे वास करते हैं। तो इस भाग को, और जहाँ पे ये रहते हैं उस भाग को क्या बोलते हैं, शैवाली क्षेत्र करते हैं। और ये वहाँ पे जब उपस्थित होते हैं तो वहाँ पे क्या काम करते हैं, ब्लू ग्रीन एल्गी क्या काम करती है, नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करती है, नाइट्रोजन फिक्सेशन की क्रिया करती है। तो जो शैवाल, शैवाल साहचर्य है वह किसमें पाया जाता है, साइकस की कोरेलाइट जड़ में पाया जाता है, रूट में। तो अपना राइट आंसर क्या गया इसमें, बी नंबर। अगला क्वेश्चन, अधिकतर लाइकेन्स में कवक सहयोगी सदस्य होता है। तो जो अधिकतर लाइकेन्स होते हैं, लाइकेन्स में जो कवक सहयोगी सदस्य वह कौन है, एस्कोमाइसिटीज, फाइकोमाइसिटीज या बेसिडियोमाइसिटीज या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो देखो जो यानी कि लाइकेन्स, लाइकेन्स जो होते हैं किस किस से मिलकर के बने होते हैं, लाइकेन जो होता है एल्गी और कवक से, एल्गी और कवक से मिलकर के बने हुए हैं। मतलब कि जो आ, कवक के साथ जो शैवाल का साहचर्य है वह क्या कहलाता है, लाइकेन कहलाता है। और जो लाइकेन का थैलस होता है, आ, जो लाइकेन का थैलस मतलब कि अगर इसके बात करें कि जो शैवाल होता है, तो जो शैवाल सहयोगी होता है, शैवाल सहयोगी को क्या बोलते हैं, फाइको फाइकोबायंट कहते हैं। क्या कहते हैं, फाइकोबायंट। और जो कवक सहयोगी होता है उसको क्या बोलते हैं, माइकोबायंट बोलते हैं। तो जो ये लाइकेन्स में जो कवक होते हैं, तो कवक सबसे अधिकतर मोस्टली किस सदस्य में देखे जाते हैं, किस वर्ग में? तो जो कवक के सहयोगी सदस्य होते हैं वह कौन होते हैं, एस्कोमाइसिटीज होते हैं। जो लाइकेन्स में जो कवक पाए जाते हैं ना, वह किस ग्रुप के सबसे ज्यादा, एस्कोमाइसिटीज के। तो इस पे राइट आंसर क्या गया, ए नंबर।
कि जो लाइकेंस के सबसे अधिक सहयोगी सदस्य कौन होते हैं, किस कौन से कवक होते हैं, तो एस्कोमाइसिटीज। अगला क्वेश्चन है कि प्रायः क्लेमाइडोमोनास की कोशिका में पाए जाने वाले क्लोरोप्लास्ट की संरचना होती है जालिकावत, एच आकार की, कप के आकार की या डिस्क के आकार की। तो देखो जो शैवाल होते हैं, शैवालों में क्लोरोप्लास्ट जो होता है वह विभिन्न प्रकार के पाए जाते हैं, यानी कि जो उनकी क्लोरोप्लास्ट की संरचना होती है वह विभिन्न प्रकार से होती है। तो जो शैवाल हैं, शैवाल जैसे अलग अलग, जैसे उडोगोनियम हो गया, उडोगोनियम में अलग प्रकार के क्लोरोप्लास्ट की संरचना होगी, स्पाइरोगाइरा है उसमें अलग प्रकार की संरचना होती है। तो अगर बात करें कि हम सबसे पहले जो रेटिकुलेट जालिकावत, तो जालिकावत जो क्लोरोप्लास्ट की संरचना है वह किस किस में पाई जाती है, तो वह उडोगोनियम में। इसके बाद बात करें कि जो कप शेप्ड है, कप के आकार की, तो कप के आकार में कौन कौन से, क्लेमाइडोमोनास और वॉलवॉक्स, इसके अलावा सर्पिलाकार की भी होती हैं। सर्पिलाकार के अलावा मेखला रूपी मतलब गर्डिल शेप्ड में, और डिस्कॉइड डिस्क जैसी। तो बात करें जो सर्पिलाकार, सर्पिलाकार में कौन कौन सी होती हैं, तो सर्पिलाकार में स्पाइरोगाइरा, मेखला रूपी में गर्डिल शेप्ड में कौन सी, यूलोथ्रिक्स, और जो डिस्क जैसी डिस्कॉइड जैसी किसकी, वॉकेरिया की होगी, वाउचेरिया की, वोकेरिया और कारा। तो इस पे किस पे पूछा है, क्लेमाइडोमोनास। तो क्लेमाइडोमोनास कहाँ है, क्लेमाइडोमोनास कप के आकार की होती है। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा, सी नंबर, कि कप के आकार की जो क्लेमाइडोमोनास में किस प्रकार के क्लोरोप्लास्ट की संरचना होती है, कप के आकार की। अगला क्वेश्चन है कि यूलोथ्रिक्स का हरित लवक होता है, कि जो यूलोथ्रिक्स का क्लोरोप्लास्ट होता है वह किस आकार का होता है। तो अभी हमने बताया कि देखो जो स्पाइरल शेप्ड है, स्पाइरल शेप्ड में किसका बताया था, स्पाइरल शेप्ड में स्पाइरोगायरा, और गर्डिल शेप्ड पे, तो गर्डिल शेप्ड पे कौन सी होती है? यूलोथ्रिक्स। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या जाएगा? बी नंबर। बी नंबर अपना इस पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि नॉस्टॉक एक प्रकार का है, तो नॉस्टॉक क्या है? ब्लू ग्रीन एल्गी है, ब्राउन एल्गी है, ग्रीन एल्गी है या रेड एल्गी है? तो देखो आप लोग काफी टाइम से पढ़ते आ रहे हो, अभी पहले या दूसरे क्वेश्चन में भी हमने डिस्कस किया है कि जो नॉस्टॉक क्या है। तो नॉस्टॉक एक प्रकार का क्या है? यह एक, एक प्रकार का ब्लू ग्रीन एल्गी है। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या जाएगा? ए नंबर जाएगा कि जो नॉस्टॉक है वह क्या है? एक प्रकार का ब्लू ग्रीन एल्गी है, जो कि किसके अंतर्गत इसको रखा गया है? साइनोबैक्टीरिया श्रेणी के अंतर्गत आता है। किसके? साइनोबैक्टीरिया। और इनकी बात की जाए कि इसको किंग किंगडम में, किस किंगडम में रखा गया है, किस जगत में रखा गया है, तो इसको मोनेरा जगत के अंतर्गत रखा गया है। किस जगत में? मोनेरा जगत के अंतर्गत रखा गया है। अगले क्वेश्चन की ओर। अपना अगला क्वेश्चन है कि लाइकेन एक अच्छा सूचक है जल प्रदूषण का, मृदा प्रदूषण का, वायु प्रदूषण का या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जो लाइकेन है, लाइकेन किसका अच्छा सूचक माना जाता है? तो देखो जो लाइकेन होता है वह किस किस से मिलकर, यानी कि जो लाइकेन है वह किसका साहचर्य, यानी कि यह एल्गी और कवक यानी कि फंजाई, ये कैसा है? एक ये मिश्रित जीव होता है। कौन? लाइकेन। और किस किस से? जो ये लाइकेन होता है वह किस किस से? कवक और शैवाल के साहचर्य से बनते हैं। तो अगर बात करें हम कि जो लाइकेन के कवक घटक होता है, अभी हमने बताया था कि जो लाइकेन के कवक घटक को क्या बोलते हैं, तो कवक घटक को क्या बोलते हैं? माइकोबायोंट कहते हैं। और जो शैवाल होता है तो शैवाल के घटक को क्या कहते हैं? शैवाल घटक को क्या बोला जाता है? फाइकोबायोंट, फाइकोबायोंट कहते हैं। ठीक, तो ये क्या करते हैं, ये किसके अच्छे सूचक माने जाते हैं? तो ये वायु प्रदूषक के, वायु प्रदूषण जो होता है ना, तो वायु प्रदूषण के अच्छे सूचक माने जाते हैं। क्या होता है कि जहां पे अगर एस ओ टू जो सल्फर डाइऑक्साइड प्रदूषण होता है, वहां से ये क्या हो जाते हैं, विलुप्त हो जाते हैं। तो वहां से अनुमान लगाया जाता है कि अगर लाइकेंस वहां पे उपस्थित नहीं है तो मतलब वहां पे यानी कि सल्फर डाइऑक्साइड प्रदूषण होगा या वायु प्रदूषण है। तो इसलिए लाइकेन को अच्छा सूचक किसका माना जाता है? वायु प्रदूषण का। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या जाएगा? सी नंबर।
ठीक, अगले क्वेश्चन की ओर कि लिटमस प्राप्त होता है, तो जो लिटमस पेपर आप लोगों ने शायद तक नाइन टेंथ या इलेवन ट्वेल्थ में भी एक्सपेरिमेंट किया होगा, तो जो लिटमस पेपर यानी कि अपन जब पीएच कंट्रोल टेस्ट के लिए उपयोग करते थे ना, तो लिटमस पेपर, तो वह लिटमस पेपर किससे मिलता है? रेड एल्गी से या ब्रायोफाइटा से या लाइकेन से? तो जो लिटमस होता है वह लिटमस होता क्या है? जो लिटमस होता है हमें प्राप्त कहाँ से होता है, यानी कि जो लिटमस होता है वह किसके, यानी कि ये जो रोसेला वंश के लाइकेन होते हैं। कौन? रोसेला वंश के, यानी रोसेला जीनस के लाइकेन। और जो लाइकेन होता है, लाइकेन क्या होता है? यह एक प्रकार का रंजक होता है, डाई होता है। क्या है लाइकेन? एक प्रकार का क्या है? रंजक होता है, डाई होता है, जिससे इसका यूज कहाँ करते हैं? तो अभी हमने बता दिया कि आप लोगों ने भी प्रयोग किया होगा कि इसका हम कहाँ करते हैं, पीएच, पीएच टेस्ट करने में। जो रासायनिक पदार्थ होते हैं, रासायनिक पदार्थों के पीएच टेस्ट को करने में किया जाता है किसका? लिटमस पेपर का। तो जो लिटमस पेपर है वह किससे प्राप्त होता है? लाइकेन से। तो अपना राइट आंसर इसमें क्या गया? सी नंबर। ठीक, तो इस पे अपना राइट आंसर क्या गया? सी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर कि वॉल्वॉक्स कॉलोनी की संरचना होती है। तो जो वॉल्वॉक्स होता है उसके कॉलोनी की संरचना कैसी होती है? गोलाकृति या अंडाकार या चपटी या बेलनाकृति। तो, तो देखो जो वॉल्वॉक्स होता है ना, वॉल्वॉक्स तो किस वर्ग का है? यह क्लोरोफाइसी वर्ग का है। किस वर्ग का? क्लोरोफाइसी वर्ग का। किस वर्ग का है? क्लोरोफाइसी वर्ग का है। और इस क्लोरोफाइसी वर्ग में क्या होता है कि जो उनकी कॉलोनी, इनमें कौन सी हरी कॉलोनियल पाई जाती है? कौन सी? हरी कॉलोनियल एल्गी। इनमें कौन सी एल्गी होती है? हरी कॉलोनियल एल्गी होती है। और इनकी कॉलोनी का आकार कैसा होता है? गोला आकार होता है। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या जाएगा? ए नंबर, ग्लोबुलर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर की जो वॉल्वॉक्स होता है, वॉल्वॉक्स की कॉलोनी की संरचना कैसी होती है? गोलाकार होती है। और इस कॉलोनी को, तो जो ये कॉलोनी बनती है ना, तो इन कॉलोनी को क्या कहते हैं? ये कई बार पूछा गया है कि वॉल्वॉक्स की कॉलोनी को क्या कहते हैं, या उनकी जो कॉलोनी बनती है तो कॉलोनी को क्या कहते हैं? तो सिनोवियम कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सिनोवियम।
सिनोबियम कहा जाता है। ठीक, देखो कैसी होती है, देखो जैसे ये वॉलवॉक्स हो गया, वॉलवॉक्स में यानी कि ऐसी इनकी कॉलोनी ये छोटे छोटे ऐसे यानी कि राउंड शेप में ही पाई जाती हैं, यहाँ ऐसे लगे हुए रहते हैं। कैसी होती है, गोलाकार ये कॉलोनी के रूप में ऐसे पाए जाते हैं। ठीक, अगले क्वेश्चन की ओर। वॉलवॉक्स का थैलस कहलाता है। तो जो वॉलवॉक्स का थैलस होता है वो क्या कहलाता है? सीनोसाइट कहलाता है, सिनोबियम कहलाता है, या कॉलोनी कहलाता है, या तंतु कहलाता है। देखिए जस्ट अभी हमने बताया था कि जो उनकी कॉलोनी की संरचना होती है, यानी कि कॉलोनी के क्या कहते हैं, ग्रुप ऑफ, यानी कि जो ग्रुप ऑफ वॉलवॉक्स रहते हैं ना, उनकी कॉलोनी को क्या कहा जाता है? तो सिनोबियम कहा जाता है। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या गया? बी नंबर। अगला क्वेश्चन है कि लाइकेन की खोज किसने की? Lichen were discovered by Mendel, Lamarck, Toulson या डार्विन। तो लाइकेन, अगर बात करें कि लाइकेन, तो अभी आप लोगों ने समझ ही चुके हैं कि लाइकेन अपना कैसा है कि जय यह एक शैवाल और कवक के बीच एक सहजीवी संबंध व्यतीत करता है। ठीक, और इसमें से दोनों को एक दूसरे को लाभ मिलता है। और बात करें कि जो किस किस से मिलकर के बना है, शैवाल और कवक से। तो इसमें जो शैवाल होता है वह शैवाल क्या करता है, यह इसको कार्बनिक पदार्थों का, यानी कि इसको शैवाल जो होता है भोजन उपलब्ध कराता है, कार्बनिक पदार्थों का संश्लेषण करके भोजन उपलब्ध कराता है। और जो कवक होता है तो कवक क्या देता है, जल व खनिज उपलब्ध कराता है। अब बात करें कि जो लाइकेन की खोज है, तो लाइकेन की खोज किसने किया? तो अगर बात करें खोज की, डिस्कवरी की, तो खोज किसने किया है? टुल्सन ने किया है। कब किया था? 1852 पे। और अगर बात करें कि जो लाइकेन वर्ड है, लाइकेन शब्द है, लाइकेन शब्द किसने दिया है? तो लाइकेन शब्द दिया था सबसे पहले थियोफ्रेस्टस ने।
तो लाइकेन शब्द दिया है थियोफ्रेस्टस ने, और जो लाइकेन की खोज है वह किसने किया है? टुल्सन ने किया है। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा? सी नंबर, कि लाइकेन की खोज किसने किया है? टुल्सन ने। बढ़े अगले क्वेश्चन की ओर कि प्रोटीन की अधिक मात्रा वाली शैवाल होती है, जिसमें यानी कि कौन सी ऐसी एल्गी है जिसमें प्रोटीन की अधिक मात्रा पाई जाती है? तो कौन सी है? क्लेमाइडोमोनास या साइटोनिमा या कास्मेरियम या स्पाइरुलिना। तो कौन सी एल्गी होती है? तो स्पाइरुलिना होती है। जो स्पाइरुलिना है वह कैसी है? एक यह ब्लू ग्रीन एल्गी है। कैसी है? ब्लू ग्रीन एल्गी। और इसमें बात करें हम कि प्रोटीन की मात्रा, तो प्रोटीन की मात्रा कितनी होती है? 55 से लेकर के 68% तक की पाई जाती है। और इसमें प्रोटीन के अलावा जैसे खनिज हो गए, विटामिन्स भी पाए जाते हैं, इसलिए इसका उपयोग जो स्पाइरुलिना है इसका उपयोग किसमें करते हैं हम? भोजन के रूप में, खाने के रूप में करते हैं। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या गया? डी नंबर, कि जो प्रोटीन की अधिक मात्रा होती है वह किसमें होती है? स्पाइरुलिना में होती है। अगला क्वेश्चन है कि लाइकेन शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किस वैज्ञानिक के द्वारा किया गया? देखिए अभी जस्ट हमने पता बताया था कि जो लाइकेन वर्ड है, लाइकेन वर्ड किसने दिया? जो शब्द है वह किसने दिया? थियोफ्रेस्टस ने दिया था। और अगर इसकी खोज की बात करें तो खोज किसने किया है? टुल्सन ने। तो शब्द पूछा है तो शब्द का सबसे आंसर क्या आ जाएगा? सी नंबर, कि किसने किया? थियोफ्रेस्टस ने किया। और बात करें हम एरिस्टोटल की, तो एरिस्टोटल अरस्तु हैं जो इनको क्या बोला जाता है? Father of, father of zoology, और इनको फादर ऑफ बायोलॉजी भी कहा जाता है। यानी जीव विज्ञान के जनक भी अरस्तु हैं और जो जूलॉजी मतलब जंतु विज्ञान के भी जनक कौन है? अरस्तु ही है। राइट, इस पे अपना राइट आंसर क्या गया है? सी नंबर। अगला क्वेश्चन है कि लाइकेन में श्वसन में मदद करने वाली संरचना है। तो जो लाइकेन में श्वसन होता है तो श्वसन में कौन हेल्प करता है? इसीडियम या सोरेडियम या सिफ्लोडियम या साइफेली। तो जो लाइकेन होता है, लाइकेन में श्वसन किसकी सहायता से करते हैं? जो लाइकेन होते हैं वे किसकी सहायता से श्वसन करते हैं? तो वे साइफेली की मदद से, साइफेली की मदद से ये क्या करते हैं? अपना श्वसन पूरा करते हैं। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा? डी नंबर, डी अपना राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है कि जो अगार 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 का महत्वपूर्ण स्रोत है, ब्लू ग्रीन एल्गी, नीले हरे शैवाल, या रेड एल्गी, या ब्राउन एल्गी, या डाइटम्स। तो जो अगार अगार होता है उसका महत्वपूर्ण स्रोत क्या होता है? तो देखो जो अगार अगार होता है ये सबसे पहले होता कैसे है, तो ये कैसे होता है, पॉलीसेकेराइड है। कैसा है ये? पॉलीसेकेराइड है। आप लोगों ने इलेवन ट्वेल्थ में जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस किया होगा या ग्रेजुएशन के टाइम पे आप लोगों ने जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस टेक्निक जिसमें से डीएनए को आइसोलेट करते हैं वो टेक्निक पढ़ा हुआ तो पढ़ा हुआ होगा। तो वहाँ पे आप लोगों ने जो कल्चर मीडिया बनाते हैं तो वह किसका बनाते हैं? अगार अगार का बनाते हैं ना। तो वह किससे मिलती है? तो जो वो अगार अगार है वहां पे भी आप लोगों ने पढ़ा होगा कि जो अगार अगार है वह किससे? रेड एल्गी से, रेड एल्गी से प्राप्त किया जाता है। रेड एल्गी के कौन से, जैसे जिलेडियम हो गया, जिलेडियम या ग्रेसिलेरिया। तो जिलेडियम या ग्रेसिलेरिया से अगार अगार प्राप्त किया जाता है। और बात करें कि जो इसका उपयोग है तो इसका उपयोग अभी हमने बताया था किसमें करते हैं, आर्टिफिशियल जो कल्चर मीडियम कृत्रिम संवर्धन माध्यम है उसमें करते हैं। किसमें? आर्टिफिशियल कल्चर मीडियम में, जैसे कि पीटीसी हो गया प्लांट टिश्यू कल्चर में, या जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस पे, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में भी इसका यूज किया जाता है। तो जो अगार अगार है वह किससे प्राप्त करते हैं? सॉरी, रेड एल्गी से। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा? B number. अगला क्वेश्चन है कि किस शैवाल का प्रयोग कैल्विन एवं उनके साथियों ने प्रकाश संश्लेषण संबंधी प्रयोग में किया था? तो वह ऐसी कौन सी शैवाल है जिसका प्रयोग किसमें किया था? प्रकाश संश्लेषण संबंधित में। तो कैल्विन एवं उनके साथियों ने किसमें प्रकाश संश्लेषण संबंधी जो प्रयोग किया था वह किसमें किया था? इन्होंने जो अप्रकाशिक क्रिया संबंधित चक्र, कौन सा? सी थ्री चक्र। तो सी थ्री जो कैल्विन चक्र के पाथवे होता है, तो सी थ्री चक्र के यानी पाथवे को क्लोरेला शैवाल के, किसकी, कौन से एल्गी की मदद से? क्लोरेला शैवाल के, तो उन्होंने क्लोरेला शैवाल की सतह, सहायता से उन्होंने प्रदर्शित किया था, जो अपना प्रयोग किया था, और उन्होंने बताया था कि जो इनमें रासायनिक क्रियाएं होती हैं वह किसकी द्वारा प्रदर्शित किया था, तो इसी क्लोरेला शैवाल की मदद से। तो प्रका, प्रकाश संश्लेषण संबंधी प्रयोग किया किसमें से किया था? क्लोरेला से। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा? बी नंबर। तो जो सी थ्री चक्र किया था ना, तो वह किसकी सहायता से, कौन से एल्गी में किया था? क्लोरेला पे। अगला क्वेश्चन है कि शैवालों में सिनगैमी कहाँ पाई जाती है? स्त्रीधानी आर्किगोनियम में, या जल में, या अंडाशय में, या मृदा में? तो जो सिनगैमी होती है वह किसमें पाई जाती है? तो सबसे पहले जानिए कि सिनगैमी होती क्या है। तो जो एल्गी में जनन होता है, जो रिप्रोडक्ट रिप्रोडक्शन होता है, ठीक, तो जो एल्गी में जनन होता है, रिप्रोडक्शन होता है, वह किसके द्वारा होता है? फ्यूजन के द्वारा होता है। किसके द्वारा? फ्यूजन के द्वारा होता है। तो इसे हम क्या कहते हैं? फ्यूजन के द्वारा होता है, जिसे अपन क्या कहते हैं? सिनगैमी कहते हैं। जो क्या कहलाता है? सिनगैमी कहलाता है। और जो सिनगैमी की प्रक्रिया है, जो सिनगैमी की प्रोसेस है, क्रिया है, वह कहाँ होती है? तो जलीय वातावरण में होती है। कहाँ होती है? जलीय वातावरण में होती है। तो इसलिए जो सिनगैमी है वह कहाँ पाई जाती है? तो जल में पाई जाती है। इसलिए अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा? बी नंबर। अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़े। निम्नलिखित में से किस शैवाल काई का उपयोग अंतरिक्ष अनुसंधान में किया जाता है? तो कौन सी ऐसी शैवाल है जिसका उपयोग अंतरिक्ष अनुसंधान के लिए, स्पेस रिसर्च के लिए करते हैं? क्लोरेला, क्लेडोफोरा, हाइड्रोडिक्टियोन या क्लेमाइडोमोनास। तो कौन सी ऐसी शैवाल है? तो देखो वह है कौन? क्लोरेला। जो क्लोरेला एल्गी होती है ना, तो क्लोरेला एल्गी का उपयोग कहाँ अंतरिक्ष में क्यों करते हैं? तो वो ऑक्सीजन उत्पादन के लिए। ऑक्सीजन उत्पादन के लिए किसका उपयोग करते हैं? क्लोरेला नामक एल्गी का। तो ये क्या करती है, जो ये शैवाल होती है ये तीव्र दर से क्या करती है, यानी बहुत ही रैपिडली फोटोसिंथेसिस करती है। और फोटोसिंथेसिस करती है तो क्या होता है कि जो अंतरिक्ष यात्री होते हैं उनमें यात्री भी भरे रहते हैं, तो उनके द्वारा क्या छोड़ते हैं वे? सीओटी छोड़ते हैं, ठीक, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़े तो, और उत्सर्जी पदार्थ। तो जो ये कार्बन डाइऑक्साइड और उत्सर्जी पदार्थ इनको क्या करती है? ग्रहण करती है, और उनकी मदद से जो ये क्लोरेला होती है वह क्या करती है? O2 उत्पादन करती है। तो इसलिए क्या होता है कि जो अंतरिक्ष अनुसंधान में क्या आ, किसका उपयोग किया जाता है? क्लोरेला का। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या जाएगा? ए नंबर, कि जो क्लोरेला एल्गी होती है उसका उपयोग अंतरिक्ष अनुसंधान में किया जाता है। और किस लिए किया जाता है? तो ऑक्सीजन उत्पादन के पर्पज से किया जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर।
ऑरिकल नामक नीले रंग का रंजक प्राप्त होता है। जो ऑरिकल यानी कि ऑरिकल डाई है वह किससे प्राप्त होती है? सिट्रेरिया आइसलैंडिका से, या रेमलिना फस्टिगिएटा से, या क्लेडोनिया रेंगिफेरा से, या इवर्निया प्रूनास्टिया से। तो किससे प्राप्त होता है? तो जो ऑरिकल होता है वह ऑरिकल किससे प्राप्त होता है? सिट्रेरिया आइसलैंडिका से प्राप्त होता है। क्या होता है कि जो ये सिट्रेरिया आइसलैंडिका एक प्रकार की कैसी है, ये एक लाइकेन होती है। क्या होती है? लाइकेन होती है, जिसे का जिसे क्या कहा जाता है? इसी को आइस आइसलैंड मॉस कहा जाता है। कभी पूछ ले कि इसको और किस नाम से क्या कहा जाता है, तो आइसलैंड मॉस कहते हैं इसको, मॉस, आइसलैंड मॉस कहते हैं। तो ऑरिकल जो नीले रंग की डाई होती है वो किससे प्राप्त करते हैं? तो सिटेरिया आइसलैंडिका से। तो अपना राइट आंसर इस पे क्या गया? ए नंबर, ये अपना राइट आंसर हुआ। अपना अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन एक शैवाल है? तो इनमें से कौन सी ऐसी है जो एक शैवाल है? एप्पल काई या आइरिस काई या क्लब काई या रेडियर काई। तो क्या है? तो देखो जो ये रेंडियर काई है, रेंडियर मॉस है, ये क्या है? एक लाइकेन है। ये क्या है? लाइकेन है। और बात करें जो क्लब मॉस है, तो क्लब मॉस क्या है? एक टेरिडोफाइटा है। एक कैसा होता है? टेरिडोफाइटा होता है। और जो आइरिस काई होती है, जो आइरिस मॉस होती है, यह क्या है? यह एक प्रकार की एल्गी है। ये क्या है? एल्गी है। और इसका नाम क्या होता है? क्रॉन्डस क्रिस्पस होता है। क्रॉन्डस, इसका नाम क्या है? क्रॉन्डस क्रिस्पस, क्रिस्पस, राइट। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या गया? बी नंबर, कि जो एल्गी है वह क्या है? आइरिस मॉस है। A number, iris, sorry A नहीं बी। अगला क्वेश्चन है कि पोमेला स्टेज किसमें पाई जाती है? यूलोथ्रिक्स पे, सिस्टोपस पे, या स्पाइरोगायरा पे, या एस्परजिलस पे। तो जो पोमेला स्टेज है वह किसमें पाई जाती है? तो देखो जो पोमेला स्टेज है वह किसमें पाई जाती है? यूलोथ्रिक्स में पाई जाती है। क्या होता है? यूलोथ्रिक्स हो गया, क्लेमाइडोमोनास हो गया, इनमें क्या होता है? एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, मतलब अलैंगिक जनन।
क्या होता है, इनमें अलैंगिक जनन होता है। तो अलैंगिक जनन होता है तो इसमें क्या होता है, ये अलैंगिक जनन किस वजह से होता है इनमें, यानी कि जहाँ पे अगर पानी की कमी हो गई या वहाँ पे लवण की उपस्थिति अधिक हो गई तो वहाँ पे क्या होता है, इनमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। और इस अवस्था में जो पामेला स्टेज है, पामेला स्टेज में क्या हो जाती है कि जो इनकी सेल वॉल होती है, सेल वॉल क्या हो जाती है, घुल जाती है, घुल जाती है और क्या बन जाती है, एक म्यूसिलेज मेम्ब्रेन बन जाती है। कौन सी मेम्ब्रेन, म्यूसिलेज की एक मेम्ब्रेन बन जाती है। तो जो पोमेला स्टेज है वह किसमें पाई जाती है, यूलोथ्रिक्स में पाई जाती है। तो इस पर अपना राइट आंसर क्या गया, ए नंबर। अगला क्वेश्चन है कि नॉस्टॉक कोशिका की सबसे भीतरी परत बनी होती है। तो देखो अभी हमने बताया, शुरू से ही इसको डिस्कस करते आ रहे हैं कि जो नॉस्टॉक है ये कैसा है, एक ब्लू ग्रीन Algae है, ब्लू ग्रीन Algae है। और इसको किस वर्ग में रखा गया था, किस श्रेणी में, तो साइनोबैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया में रखा गया है। और तो साइनोबैक्टीरिया में रखा गया है तो मतलब ये बैक्टीरिया की श्रेणी में आता है। तो जो बैक्टीरियो की, जो बैक्टीरिया की जो सेल वॉल होती है वह किसकी बनी होती है, पेप्टाइडोग्लाइकेन या म्यू, म्यू, म्यूकोपेप्टाइड की। तो उसी के समान यानी कि जो नॉस्टॉक की भी सेल वॉल होती है वह किसकी बनी होती है, म्यूकोपेप्टाइड, म्यूकोपेप्टाइड या पेप्टाइडोग्लाइकॉन की, म्यूकोपेप्टाइड या पेप्टाइडोग्लाइकॉन की बनी होती है। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या जाएगा, सी नंबर की जो नॉस्टॉक की सेल होती है उसकी भीतरी परत किसकी बनी होती है, म्यूकोपेप्टाइड की। इस पे अपना राइट आंसर क्या गया, ए नंबर। अगला क्वेश्चन है कि संचित भोजन के रूप में फ्लोरिडियन स्टार्च पाया जाता है। तो जो फ्लोरिडियन स्टार्च होता है वह किसमें पाया जाता है, फियोफाइसी में, सिएनोफाइसी में, बेसिलेरियोफाइसी में या रोडोफाइसी में। तो देखो अगर बात करें कि जो फियोफाइसी है तो फियोफाइसी में जो संचित भोजन है, फियोफाइसी किस उसमें आता है, तो यह ब्राउन Algae है, इसमें ब्राउन Algae आती हैं। और ब्राउन Algae में जो संचित भोजन होता है वह क्या होता है, लेमिनेरिन हो गया, मैनिटॉल हो गया, क्या लेमिनेरिन और मैनिटॉल किसका है, ये फियोफाइसी का हो गया। और जो रोडोफाइसी है। तो रोडोफाइसी का जो संचित भोजन होता है, जो रोडोफाइसी में कौन आती हैं? लाल शैवाल आते हैं, रेड Algae आती हैं। तो इनका जो संचित भोजन होता है वह क्या होता है? क्लोरोडीन स्टार्च होता है। फ्लोरिडियन, फ्लोरिडियन स्टार्च होता है। किसका होता है? रोडोफाइसी का। इस इसके अतिरिक्त भी जैसे क्लोरोफाइसी हो गया, जेंथोफाइसी हो गया, सियनोफाइसी हो गया, बेसिलेरियोफाइसी हो गया। अगर बात करें हम क्लोरोफाइसी में, तो क्लोरोफाइसी का संचित भोजन क्या होता है? स्टार्च होता है। और जेंथोफाइसी की बात करें तो जेंथोफाइसी में जैसे वसा हो गया, तेल हो गया और ल्यूकोसिन होता है उनका संचित भोजन। तो इस पे किसका पूछा था? Floridean starch. तो फ्लोरिडियन स्टार्च किसका होता है? रोडोफाइसी का। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा? डी नंबर, कि जो फ्लोरिडियन स्टार्च किसका संचित भोजन होता है? रोडोफाइसी में। अगला क्वेश्चन है कि लाइकेन में लैंगिक जनन का संपादन होता है। तो जो लाइकेनों में लैंगिक जनन का जो रिप्रो, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है वह किसके द्वारा होता है? केवल कवक द्वारा, केवल शैवाल द्वारा, या शैवाल एवं कवक दोनों द्वारा, या न शैवाल और न कवक के द्वारा। तो देखो जो लाइकेन है वह किस किस से मिलकर के बना हुआ है? तो जो लाइकेन होता है वह शैवाल और कवक का साहचर्य है, शैवाल व कवक, यानी कि ये कैसे हैं? ये एक मिश्रित जीव हैं। ठीक, तो अगर बात करें कि जो लैंगिक जनन है, जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, तो वह जो लैंगिक जनन जो होता है वह किसके द्वारा होता है? कवक के द्वारा होता है, कवक घटक के द्वारा होता है। ठीक, तो इसमें जो नर जननांग होता है, जो मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है, तो नर जननांग को क्या कहते हैं? तो नर जननांग को कहा जाता है क्या? स्पर्मेटोगोनियम, स्पर्मेटोगोनियम। और जो मादा जननांग होती है, मादा जननांग को क्या कहा जाता है? कार्पोगोनियम, कार्पोगोनियम। और इन्हीं के ही क्या होता है, ये फ्यूजन होता है, फ्यूजन, फ्यूजन के बाद गैमेट बने, गैमेट से जाइगोट बन जाता है इनका। तो लाइकेन में जो लैंगिक जनन का संपादन होता है वह किसके द्वारा होता है? तो केवल कवक के द्वारा होता है। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या जाएगा? A number. Right, question खत्म है। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आई हो तो आप इसको जरूर से जरूर शेयर करें ताकि आपके दोस्त लोग भी इस वीडियो का फायदा उठा सके। मिलते हैं अगले वीडियो पे। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।